ये मैंने 500 ग्राम 500 ग्राम की एक लौकी ली है। इसे इस तरीके से छील कर छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके और फिर धुल कर एक तरफ रख लेंगे। सच बताऊं, पहले ना लौकी की सब्ज़ी खाना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था, लेकिन फिर मेरी शादी के बाद सासू माँ ने मुझे ये रेसिपी बताई थी, जब से मुझे लौकी की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगने लगी। अब तो हमारे यहाँ का ये हाल है ना कि मेरे बच्चे भी इसे शौक से खा लेते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ना कढ़ाई में ऑयल ऐड कर दिया, फिर उसमें ना मैंने चार लौंग डाल दी और फिर उसके बाद मैंने स्लाइस में कटा हुआ प्याज डाल दिया था एक मीडियम साइज़ का। फिर प्याज को ना हाई फ्लेम पर हल्का सा सुनहरा होने तक फ्राई कर लिया था। उसके बाद मैंने कटी हुई लौकी डाल दी थी और इसे भी तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अब इसमें ना बिल्कुल थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। मैंने नमक डाला टेस्ट के अकॉर्डिंग, रेड चिली पाउडर और बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसकी लिड लगाकर इसे 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। तो ये देखिए 12 मिनट बाद ये काफ़ी टेंडर हो गई है। गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और फिर से इसे 10 से 12 मिनट के लिए लो।